हम लोगों को ये लगता है कि मृत्यु के बाद हमारे साथ कुछ नहीं जाता, कुछ भी नहीं मतलब कुछ भी नहीं। लेकिन इसके उलट मृत्यु के बाद हमारे साथ बहुत सी चीज़ें जाती हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि मृत्यु के बाद जो चीज़ें आपको इस समय आंखों से दिखाई दे रही हैं, आपका घर, आपका पैसा, आपके परिवारजन, कोई भी वस्तु जो आपको आंखों से दिख रही है, इवन वो आपका शरीर ही क्यों ना हो, वो भी आपके साथ नहीं जाएगा। लेकिन जो भी चीज़ें आंखों से नहीं दिख रही हैं, चाहे वो कितनी ही मामूली लगती हों आपको, वो आपके साथ जाएंगी। वो हर चीज़ जो आप महसूस करते हैं वो आपके साथ जाएगी। आपका वो हर विचार जो आपने क्रिएट किया है वो आपके साथ जाएगा। आपका वो हर भाव जो आपने क्रिएट किया है, आपका वो हर कर्म जिसकी ऊर्जा आपने क्रिएट करी है, वो सब कुछ आपके साथ जाएगा। यहाँ तक कि एक छोटा सा विचार, मान लीजिए कि एक व्यक्ति ये चाहता है कि वो एक बहुत बुद्धिमान अमीर व्यक्ति के रूप में प्रसिद्धि प्राप्त करे और वो इस जीवन में उसे प्राप्त करने के लिए बहुत कोशिशें करता है, लेकिन वो हासिल नहीं कर पाता और ऐसे ही करते करते उसकी मृत्यु की घड़ी आ जाती है। तो हम क्या मानेंगे? हम ये बोलेंगे कि, या व्यक्ति खुद भी क्या बोलेगा, वो बोलेगा कि मैं एक असफल इंसान रहा अपने जीवन में, मैंने कुछ भी प्राप्त नहीं किया, क्योंकि मैं जो चाहता था हासिल करना मैंने वो तो हासिल किया ही नहीं अपने जीवन में, इसलिए मैं एक असफल जीवन जी के जा रहा हूँ। लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत इसके उलट है। हकीकत यह है कि उसने जितने भी एफर्ट किए हैं उन चीज़ों को प्राप्त करने के लिए, जिन चीज़ों को वो हासिल करना चाहता है, चाहे वो शोहरत थी, चाहे वो दौलत थी, चाहे वो प्यार था, जो कुछ भी वो हासिल करने के लिए उसने पूरी कोशिशें की हैं, सच्चे दिल से जी जान से कोशिशें की हैं, चाहे वो चीज़ उसे इस बर्थ में ना भी मिली हो तो भी उसने एक ऊर्जा को क्रिएट किया है, उससे रिलेटेड ऊर्जा को क्रिएट किया है, वो ऊर्जा उसके साथ जाएगी और नेक्स्ट बर्थ की शुरुआत वहीं से होगी जहाँ पर वो ख़त्म हुई है। यानी जो ऊर्जा आप लेके गए हैं नेक्स्ट बर्थ में आप उसी स्तर से आगे बढ़ना शुरू करेंगे। कई बार हमें लगता है कि जैसे कि एक बच्चा, वो एक उसने लंबा वक्त उसने पढ़ाई करी, उसने एक डिग्री हासिल करी और फिर वो इस दुनिया को छोड़कर चला गया, तो क्या उसने जो इतना अरसा, इतना वक्त अपनी पढ़ाई को दिया, तो क्या वो सब व्यर्थ चला गया? वो डिग्रियां व्यर्थ चली गई, क्योंकि वो डिग्रियां एक्चुअल में कागज़ के टुकड़े थे, वो कागज़ के टुकड़े व्यर्थ चले गए। लेकिन जो बुद्धि, जो मेहनत उसने इन्वेस्ट की है पढ़ाई के अंदर, वो व्यर्थ नहीं गई, वो एक ऊर्जा के रूप में नेक्स्ट बर्थ में उसके साथ गई है। और अब वो जिस भी विषय की वो पढ़ाई कर रहा था, यदि उसने सच्चे मन से पढ़ाई करी है, वो जानकारी रखता है, वो उसी तरह से उस विषय में एक इंटेलिजेंट बच्चा बनकर नेक्स्ट बर्थ में जन्म लेगा। उसी विषय का वो एक विशेष जानकार होगा। जैसे कुछ एक बच्चे होते हैं ना, वो बाय बर्थ ही बहुत सारी चीज़ों की नॉलेज रखते हैं और माँ बाप भी हैरान होते हैं कि अरे ये तो हमने इसे सिखाया ही नहीं, ये तो बच्चे ने बस यूँ ही टीवी देख के सीख लिया, ये तो बच्चा ने, ये तो हमारे पड़ोस में कोई करता था, बच्चे ने उसको देख के सीख लिया, हमने तो बच्चे को ये चीज़ सिखाई ही नहीं। कई बार माँ बाप को ये कहते हुए मिलेंगे, लेकिन ये हकीकत नहीं है। हकीकत ये है कि बच्चा नेक्स्ट अपने लास्ट बर्थ से ये सब कुछ सीख कर आया है, इसलिए उसकी जो ऊर्जा ऑलरेडी वो क्रिएट कर चुका है वहाँ से उसकी शुरुआत हुई है। इसीलिए वो अपने बचपन से ही उस चीज़ में बहुत बेहतरीन है अपनी उम्र के दूसरे बच्चों के मुकाबले, जिस चीज़ में उसकी उम्र के दूसरे बच्चे कुछ भी नहीं कर पाते। बच्चे एक ब्रश उठा के एक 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 ड्राइंग की लकीर भी नहीं खींच पाते, एक सीधी लकीर भी नहीं खींच पाते, और एक उन्हीं की उम्र का बच्चा एक बेहतरीन पेंटिंग तैयार कर देता है, क्योंकि वो पास्ट बर्थ में काफ़ी समय, काफ़ी ऊर्जा, काफ़ी मेहनत अपनी इन्वेस्ट करके आया हुआ है इस पेंटिंग की कला में। इसलिए आज वहीं से उसकी शुरुआत हुई है और वो इस कला में पारंगत है। एन फ्रैंक के विषय में बहुत से लोग जानते होंगे, उनके विषय में काफ़ी जानकारी आपको यूट्यूब पर मिल जाएगी। एन फ्रैंक एक लड़की थी जिसके साथ नाजियों द्वारा बहुत दुर्व्यवहार किया गया था और वो बच्ची बहुत छोटी उम्र में ही उसने अपने प्राण त्याग दिए थे। नाजियों के कैंप में उसके साथ इतना अत्याचार हुआ था, लेकिन उस छोटी सी उम्र में भी उसने एक डायरी लिखी जो बाद में स्वीडन में वो डायरी पब्लिश की गई, जो बहुत प्रसिद्ध हुई। एन फ्रैंक की मृत्यु के बाद नाजियों के कैंप में यहूदियों के साथ क्या होता था ये दुनिया के सामने उजागर हुआ और उसके बाद इस चीज़ में बहुत बड़ा परिवर्तन आया। अब ये जो बच्ची थी एन फ्रैंक, जो शायद चौदह पंद्रह साल की ही थी जब उसका निधन हुआ, वो बच्ची एक यहूदी बच्ची थी और नाजी नाजियों द्वारा उस पर अत्याचार किया गया। नेक्स्ट बर्थ में वो बारबरो नाम के एक नाम से एक ईसाई फैमिली में पैदा हुई। अगर उस वक्त नाजियों को ये पता होता कि इस तरीके से जो आज यहूदी है वो नेक्स्ट बर्थ में ईसाई बनकर भी पैदा हो सकता है, तो शायद धर्म के मामले को लेकर जो इतने लड़ाई झगड़े होते हैं, अगर ये बात हमें इतनी स्पष्ट हो जाए, क्योंकि ये एक केस नहीं है, ऐसे एक हज़ार केस हैं जिसमें एक धर्म का व्यक्ति किसी दूसरे धर्म के व्यक्ति को रूप लेकर पैदा हुआ है। यहाँ पर मैं आपको डॉक्टर ब्रायन विस की एक बात बताना चाहूँगी। उन्होंने एक लाइन कही है, उन्होंने कहा है कि किसी धर्म में पैदा होने का सबसे आसान रास्ता ये है कि आप उस धर्म के लोगों से नफरत करनी शुरू कर दीजिए, उस धर्म से नफरत करनी शुरू कर दीजिए। ये सबसे आसान रास्ता है नेक्स्ट बर्थ में उसी धर्म में पैदा होने का। जब बारबो ने ये बताया कि वो पास्ट बर्थ में एन फ्रैंक थी तो उसके माता पिता ने इस बात को समझा नहीं, इसलिए क्योंकि वो एन फ्रैंक के विषय में जानते ही नहीं थे, क्योंकि एन फ्रैंक की जो डायरी थी जो उनकी मूल भाषा थी स्वीडिश, वो उस भाषा में तब तक पब्लिश नहीं हुई थी, तो उन्होंने उनको इस विषय में कोई जानकारी नहीं थी कि एन फ्रैंक कौन है या उसने कोई डायरी लिखी है, उसकी कोई पुस्तक पब्लिश हुई है, क्योंकि वो उनकी भाषा में अभी तक पब्लिश हुई नहीं थी, तो उन्हें इस विषय में कोई जानकारी नहीं थी। आगे चलकर इस केस को डिटेल में लिया जाएगा, क्योंकि एन फ्रैंक का एक केस बहुत महत्वपूर्ण है। एन फ्रैंक एक जानी मानी हस्ती है, तो जो सेलिब्रिटीज़ से जुड़े हुए केस होते हैं उनके थ्रू हम आसानी से इस थ्योरी को समझ सकते हैं, क्योंकि जब हम अनजान व्यक्ति के विषय में चर्चा करते हैं तो हम जानते नहीं हैं, हम उस व्यक्ति के साथ अपने आप को अटैच महसूस नहीं करते। लेकिन जब किसी सेलिब्रिटी के विषय में इस इस विषय पर शोध किया गया हो, सेलिब्रिटी के पुनर्जन्म के विषय में बात की जाए, तो उसे हम ज़्यादा आसानी से समझ पाते हैं, क्योंकि हम सेलिब्रिटीज़ के विषय में जान के, पढ़ के काफ़ी कुछ उनके साथ रिलेट कर पाते हैं, समझ पाते हैं कि किसकी बात हो रही है। एन फ्रैंक भी उस समय एक सेलिब्रिटी के रूप में ही फेमस हो चुकी थी। आज भी उनकी पुस्तक बहुत पॉपुलर है और बहुत से व्यक्ति जो ये इस वीडियो को सुन रहे हैं उन्हें पता होगा कि एन फ्रैंक कौन है थी। इस सीरीज़ में जिन केसेस का जिक्र किया जाएगा, ये डॉक्टर स्टीवेंसन ने लगभग उनकी 40 वर्ष की स्टडी चली है। 40 वर्ष में उन्होंने बहुत जो जो बच्चों ने क्लियर कट अपने पास्ट के विषय में बताया, इस तरह के 2500 बच्चों के ऊपर उन्होंने अपनी रिसर्च करी और जिसमें से 1200 बच्चों के तो बहुत ही सटीक मामले हैं, बहुत ही एकदम स्पष्ट रूप से उनके पुनर्जन्म के केस हैं। वो मामले ऐसे हैं कि उन पर तो डाउट किया ही नहीं जा सकता। और बाकी के कुछ केस ऐसे हैं जिसमें बच्चे बहुत आधी अधूरी सी जानकारी दे पाए हैं, क्योंकि जैसे जैसे आयु बढ़ती जाती है और और जैसे जैसे इंसान अपने नेक्स्ट बर्थ के साथ अटैच होता जाता है और ये प्रकृति कुछ इस तरीके से सेट है कि आप अपना पास्ट बर्थ भूल जाते हैं। तो जो उनकी 2500 बच्चों के ऊपर जो उनकी रिसर्च थी उसमें से 1200 बच्चों ने तो बहुत सटीक जानकारी दी और बाकी के बच्चे कुछ अधूरी जानकारी दे पाए, क्योंकि उन्हें जैसे जैसे उनकी आयु बढ़ती जा रही थी वो अपना पास्ट बर्थ जो उन्हें याद था भूलते जा रहे थे। अब जैसा कि एन फ्रेंच के केस में आप जैसे जैसे ये सीरीज़ आगे बढ़ेगी, आगे आने वाली कड़ियों में भी आप इस बात को नोटिस करेंगे कि एन फ्रेंच या कोई भी व्यक्ति जिसकी मृत्यु बहुत सुखद परिस्थितियों में नहीं हुई होती या कुछ चीज़ जिससे उसकी गहरी अटैचमेंट होती है, यही वजह बनती है नेक्स्ट बर्थ में जाकर अपने पास्ट बर्थ को जब इंसान याद रख पाता है, यही वजह बनती है। जिनमें लोगों की मृत्यु बहुत सुखद परिस्थितियों में होती है या पीछे उनकी कोई अटैचमेंट नहीं होती, उन्हें अपने पास्ट बर्थ याद नहीं रहते। अब हिंदुओं में जो दाह संस्कार की प्रक्रिया है, इसका भी एक साइंटिफिक महत्व है। जैसे कि मृत्यु के फ़ौरन बाद ही जैसे दाह संस्कार की प्रक्रिया में शरीर बहुत जल्दी, कुछ घंटों में ही राख में तब्दील हो जाता है। तो जितना जल्दी शरीर समाप्त होता है, उतनी जल्दी सोल की जो अटैचमेंट जो सबसे ज़्यादा अपनी बॉडी से होती है, वो ख़त्म होती है। और किसी भी प्रक्रिया से शरीर इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होता। जैसे कि अब कई धर्मों में जो दफनाने की प्रक्रिया है, इसमें शरीर को ख़त्म होने में काफ़ी अरसा लग जाता है, बहुत दिन या महीने भी लग जाते हैं। तो जितना समय तक बॉडी में कुछ भी बॉडी समाप्त नहीं होती, तब तक सोल को सभी सोल के साथ ऐसा नहीं होता, लेकिन कुछ सोल को अटैचमेंट हो सकती है अपनी, अपने शरीर से। ये भी एक वजह है कि जो मुस्लिम धर्म है या जो ईसाई धर्म है, उसमें आपको पुनर्जन्म के केसेस थोड़े कम देखने को, सुनने को मिलते हैं। उसके पीछे यही वजह है कि एक मृत्यु के बाद लंबे अरसे तक हो सकता है कि आत्मा आत्मा लोक ना जाए या अपना नया शरीर धारण ना करे, क्योंकि जो शरीर छूट गया है उसी के साथ अटैचमेंट अभी बाकी है और वो शरीर ख़त्म होने में शायद दिन या महीने लग जाएंगे। तो हो सकता है कि इस, ये एक रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से इन धर्मों में पास्ट बर्थ के केसेस याद रखने के केसेस थोड़े कम हैं, और जो है भी तो यहाँ पे धर्म आड़े आ जाता है, क्योंकि धर्म में ये सिखाया गया है कि पुनर्जन्म नहीं होता। जब ये सिखाया गया है तो यदि कोई बच्चा इस तरह का कोई जिक्र करता भी है तो जो माता-पिता होते हैं, यदि वो बहुत ज़्यादा धार्मिक हैं तो वो बच्चे को चुप कराते हैं, उसे डांटते हैं या उसे उसकी बात पर ध्यान नहीं देते या कहते हैं बच्चा है बस ऐसे ही खेल रहा है, इग्नोर किया जाता है, उसकी बातों पर गौर नहीं फरमाया जाता। तो इस वजह से बच्चा जो जो कह रहा है धीरे धीरे वो वैसे ही बहुत जल्दी, क्योंकि पास्ट बर्थ की यादें हैं, वैसे ही वो बहुत जल्दी भूल जाएगा। और माता पिता के द्वारा उनकी, उसकी बातों को समझने की कोशिश की नहीं गई। तो ये भी एक रीज़न है कि आपको दूसरे धर्मों में इस तरह के केसेस थोड़े कम सुनने को मिलते हैं, क्योंकि धर्म आड़े आ जाता है और धर्म में क्योंकि सिखाया गया कि पुनर्जन्म नहीं है तो बच्चे की बातों पर गौर किया भी नहीं जाता है। जबकि हिंदू धर्मों में सिखाया गया है कि, हिंदू धर्म में सिखाया गया है कि पास्ट बर्थ होता है, तो यदि हिंदू धर्म में कोई इस तरह का केस होता है तो हम उसी वक्त उस पर ध्यान देते हैं और बच्चे को और कुदे कुदेरते हैं कि वो और जानकारी प्रदान करे, उसकी बातों पर यकीन किया जाता है, बच्चे की हौसला अफजाई की जाती है, तो बच्चा और खुल के बताना शुरू करता है। यही कारण है कि आपको हिंदू धर्म के लोगों में इस तरह के केसेस सुनने को ज़्यादा मिलेंगे।
आगे आने वाली कड़ियों में हम समझेंगे कि ये पुनर्जन्म किस तरीके से काम करता है। अब ये आप लोगों का काम है कि इसका एक थोड़ा सा मनन चिंतन कीजिए, थोड़ा सा आंकलन कीजिए और किस तरीके से सिमिलर है ये केस, इन चीज़ों को समझने की, थोड़ा एनालिसिस करने की कोशिश कीजिए, तब आप और भी गहराई से सत्यता तक पहुंचेंगे। क्योंकि मैं तो ये कार्य करूंगी ही, लेकिन किसी और का आप कार्य करना और खुद थोड़ा सा मनन चिंतन करके बात को समझना, इन दोनों बातों में फ़र्क होता है। मैं बचपन से ही पुनर्जन्म के केसेस के प्रति बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होती थी, लोगों के नियर डेथ एक्सपीरियंस के प्रति बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होती थी और उस समय ज़्यादा कोई ज़रिए तो नहीं थे इस तरह की जानकारी को हासिल करने के, लेकिन जो भी ज़रिए होते थे किताबों में या अखबारों में इस तरह की जो भी न्यूज़ आती थी, मैं उन्हें काट काट कर उनका एक कोलाज बनाकर अलग रखा करती थी, क्योंकि मुझे हमेशा से ये चीज़ अट्रैक्ट करती थी कि और फिर मैं इनके ऊपर अपना एक क्या-क्या सिमिलैरिटीज़ हैं इसका एक मनन चिंतन किया करती थी कि ये केस में ये भी केस ऐसा है, ये भी केस ऐसा है, एक मेरा अपना ही सोच चला करती थी। तो यहाँ मेरा इस बात को कहने का मतलब सिर्फ ये है कि मैं एक्सप्लेन करूँगी इन बातों को, लेकिन अगर आप भी इन बातों को थोड़ा सा ध्यानपूर्वक सुनेंगे और इनका, उनके ऊपर अपना एक छोटा सा मनन चिंतन करेंगे तो ज़्यादा गहराई से इस चीज़ की सत्यता को समझ पाएंगे। अन्यथा मैं कितना मर्जी क्लियर करती रहूँ, उसकी सत्यता टेम्परेरी आपके ऊपर असर डालेगी, फिर आप भूल जाएंगे। लेकिन जब खुद का मनन चिंतन होता है, जब खुद आपने तथ्यों का आंकलन करके उन्हें जोड़ा हुआ होता है, तो फिर आप नहीं भूलते, फिर वो आपके साथ हमेशा रहती है और आप, आपके जीवन को आसान बनाती है। इसलिए ये सब्जेक्ट इस तरह का है कि सिर्फ सुनना भर काफ़ी नहीं होता, अपना मनन चिंतन भी ज़रूरी होता है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप सभी के साथ Amazon का लिंक शेयर किया है। अगर आप इस लिंक के माध्यम से कुछ भी परचेज़ करते हैं तो बिना कोई आर्थिक नुकसान उठाए आप इस ज्ञान के प्रसार में सहयोग दे सकते हैं, जिसकी इस चैनल को बहुत आवश्यकता है। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें। हम लोगों को ये लगता है।